मंत्री लाल चांद कुटारुचा का मामले देविच एक नवा मोड आया है जानकारी मिली है कि शिकायत करता ने अपनी शिकायत वापस लई है अते कारवाई करवाई करवान नो लेके ना कह दिती ए एवी के हाजान्दा है कि शिकायत करता जिस रना केशव कुमार दिस्या जारी है उसने पुलिस नू लिखती ब्यान धर्ज करवाएने की ओ कोई कारवाई नहीं करवाना चौन्दा इस दिना ही एवी जानकारी मिली है कि SIT ने कौमी SC कमिशन नो इस बाबत रिपोर्ट सौम दिती है डिएजी नरिंदर पारगवदी अगवाही दे हेट SC कमिशन इसे मामने दी जांच कर रही सी अटे एवी दिस आजानदा है कि सुखपाल ख्याराने सबतर पहला ए मुद्दा चुक्या सी जिस दे विच पीडित ने जिनसी शोशन दे इलजाम लगाए सन कबिनेट मिंत्री लाल चंद कटारू चक देते एवी देसा जान्दा है कि पीडित ने खुदनू नबालिक दास्त के एदोश लगाए सन जिस मामले विचे कथित वीडियो भी सामने आई सी ते हुण पीडित केशव कुमार ने इस मामले विचे यू टर्न लिया है आपने बयान भी बदले गए निस देप वल्लों एवी केहा जाना है कि SD कमिशन ने पंजाब सरकार नुँ 6 जून तो तीज़ा नोटिस जारी किता सीयते 12 जून नुу रिपोर्ट मंगी सी तिन मार रिपोर्ट मंगंतुबाद हुं तीजी मार रिपोर्ट सूमपी गई सी SD कमिशन नु एशाईती देवलनों पर उन्हीं वीदे सेशन तो पहला ही अजेहा नवा मोड कटारुचा का मामले देविच आ चुक्या है जसे जांदा है कि पीडित ने वी किया है कि उसना मुबाइल फोन गुम हो गया सी जिस्त बाद उस वीडियो देनाल छेड़ चाड़ की अधे फिर जद उसनों मुबाइल फोन वापस मिलिया तो वीडियो बदली हुई सी अजेहा केंद्या होया उसने इस मामले देविच कारवाई करौन नू लेके साफ इंकार कर दिता है जिकरे खास है कि जाद एसाइटी टीम देवलों पीडित नू सुरख्या देंदी वी गल कही गई सी ता उस देवलों सुर पोर्च अधिकला टाइम टीवी